हाई गाईज हरहर मादेव हम हाच चुके हैं वैस्णो देवी माता के कट्रा पर बिलकुल हम लोग हैं मातारानी के धाम वैस्णो देवी के धाम कट्रा में जहां तक कि आप ट्रेन से बड़ी ही आसानी से पहुँच सकते हैं लेकिन क्योंकि आपको जाना है मातारानी के भवन दर्सन करने के लिए मातारानी के तो वहाँ पर आप किस तरह से जा सकते हैं क्या-क्या चीजे लगती हैं वही मैं आपको सौर्ट में बताने वाला हूँ जब आप पहुच जाएं भवन तो सबसे पहले आपको वहाँ पर बस्टेंड पर पहुच जाईए कट्रा जो जमू बस्टेंड है वहाँ पर या फिर रेल्वे से आप मातारानी के लिए यात्रा परची बनवाना बहुत जरूरी है सबसे पहले जब आप इस से बाहर निकलें या तो आब इससितल भी बना लेजी यात्रापार्ची या फिर आप बाहर निकल कर जो काड जैसा रदा उसे बोलते हैं यात्रापर्ची तो आप बस-attend पे जा कर भी यात्रापर्ची को तैयार कर सकते हैं वहाँ का जो द्रस है एकदम मनोहारी आपको लगने वाला है क्योंकि जब आप माता रानी के दर्सन करने जा रहे हैं जिसका मतलब ही होता है कि आप बड़े ही पुन्यवान हैं तभी तो माता रानी ने आपको वहाँ पर बुलाया है नहीं तो माता रानी हर किसी को वहाँ पर नजर आएगा अभी हम लोग आ गए हैं जमनी बस्टेंग पे जहां के पास में ही यात्रा परची के काउंटर हैं जहां पर समय लिखा हुआ है इस समय पर आकर आप अपनी यात्रा परची बनवा सकते हैं प्रसाद काविल आप यहां से आप ले सकते हैं और उसके बाद आपक बाण गंगा की ओर बाण गंगा जहांसे की माता राणी की यात्रा प्रहरंब होती है गराणी है माता राणी के भवन की यात्रा करेंगे तब कुछ इस तरह से नजारे देखने को मिलने वाले हैं यानि कि यहाँ पर आपको टॉलेट्स बगेरा भी मिल जाएगे रास्ते में तो आपको इस बात की भी कोई चिंता करने की जरुत नहीं है और बहुत सारे भक्त जो मातारानी का जहकारा लगाते हुए आपके साथ चलने वाले हैं उससे आप में एक अदबुत ही उर्जा आ जाएगी जिससे आप अपने आपको बहुत ही भाग्यसाली और पुण्यात्मा महसूस करने वाले हैं यह जो आप सामने दिख रहे हैं यह मातारानी का भवन है जो कि जब आप चड़ाई करेंगे मातारानी के भवन के लिए तो इस तरह से कुछ दिखने वाला है जब आप भवन पर पहुँच जाएंगे तो वहाँ पर यह डोर मैट्री वाला होटल भी आप ले सकते हैं ख़णा ख़णे के लिए नीचे बेस केंटीन हैं आप और भी आराम कर सकते हैं बाहर जो मग तगन बैठे वो उस तरह से आप सीड़ीों पर बैठकर इंतिखार कर सकते हैं अपनी बारी का नहने वग्छरा का और उसके बाद आगे की आप यात्र तारारानी के दर्सं के लि तो आप सोभी बत्तों के लिए जैमातादी हर हर महादेव करने नियाक बत्तों के छादी जैमाताव के लिए? कर दो कर दो